So hello everyone, this is Abhishek and you are watching Study with Abhishek. तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग डेली करते हैं Navy MR के लिए जनरल अवेयरनेस का सेट, तो आज भी मैं लेके आ गया हूं आप लोगों के लिए Navy MR के लिए। और इसमें जैसा कि डेली 25 Questions होते हैं, तो टेन, 25 क्वेश्चन है इसमें भी, और सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए एक भी क्वेश्चन स्किप मत करना, आप पूरा देखना, वरना अभी ही छोड़ देना, नहीं तो देखना तो पूरा देखना वीडियो को, ठीक है। उसके बाद दूसरी बात कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर देना। देख लेना कि आपने ब्ले-, बेल आइकन प्रेस किया है कि नहीं, और क्योंकि उससे क्या होता है कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो आपके पास अपडेट सबसे पहले पहुंच जाएगा, ठीक है। तो अब चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन सी, यानी कि 15 मार्च को प्रतिवर्ष विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटरों के लिए आईसी चिप्स प्रायः किस पदार्थ की बनी होती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि सिलिकॉन की, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नोक्त में से कौन सी विश्व की सबसे लंबी नदी है? तो विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। चलिए अगला क्वेश्चन, अलमती बांध किस नदी पर बना है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कृष्णा नदी पे अलमती बांध बना है। ये क्वेश्चन याद रखना आप लोग, ये क्वेश्चन हो सकता है कि आ जाए एग्जाम में, क्योंकि मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है ये। अगला क्वेश्चन, निम्नोक्त राज्यों में से कौन सा अपने सुंदर सागर पुलिनों यानी बीच, जो कि बीच के लिए सबसे अधिक सुविख्यात है? तो सबसे अधिक जो विख्यात है वो है गोवा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, नोबेल शांति पुरस्कार किस स्थान पर वितरित किए जाते हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ओस्लो में जो भी नोबेल शांति पुरस्कार होते हैं वो ओस्लो में ही वितरित किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी? सही आंसर हो जाएगा श्रीमती श्रीमाओ भंडारनायके, जो कि श्रीलंका की प्रधानमंत्री पह-, प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी, जो कि श्री-, श्रीलंका में बनी थी, और ये श्रीमती श्रीमाओ भंडारनायके, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, खगोल भौतिकी एस्ट्रोफिजिक्स के लिए किस भारत में जन्मे वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि प्रोफेसर चंद्रशेखर, ठीक है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, जिन दी जिन ड्रिंक्स ड्रिंकर्स नामक पुस्तक का लेखक कौन है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सत्येंद्र सॉरी सागरिका घोष। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सागरिका घोष, ठीक है। निम-, निम्नोक्त राजवंशों में से किसने श्रीलंका एवं दक्षिण पूर्व एशिया को जीता? और यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि चोल व-, चोल राजवंश ने श्रीलंका एवं दक्षिण पूर्व एशिया को जीता और अपना कब्ज-, कब्जा किया, ठीक है। अगला है, लॉन टेनिस में ग्रैंड स्लैम का क्या मतलब होता है? ग्रैंड स्लैम का मतलब क्या होता है?
ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन डी विंबलडन अम, अमरीकी, ऑस्ट्रेलियाई एवं फ्रेंच ओपन चैंपियनशिप एक ही वर्ष में जीतने को ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, नीचे उल्लेखित प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में किसकी प्रवाह पश्चिम दिशा की ओर है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी ताप्ती नदी का जो प्रवाह है वो पश्चिम दिशा की ओर है। ठीक है, किस नदी को वृद्धा गंगा, दक्षिण, दक्षिणी गंगा के नाम से जाना जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि गोदावरी को वृद्धा गंगा या दक्षिणी गंगा के नाम से जाना जाता है। हमारे ब्रह्मांड का केंद्र है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि आकाश गंगा। ठीक है, सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत ओलंपिक में प्रथम बार शामिल हुआ था। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1928 में भारत पर प्रथम बार ओलंपिक में शामिल हुआ था। अगला क्वेश्चन है, पंचशील समझौता किन देशों के बीच हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी भारत एवं चीन के बीच पंचशील समझौता हुआ था। अगला क्वेश्चन, भारतीय नौसेना का मुख्यालय कहाँ है? इंडियन नेवी का मुख्यालय कहाँ पे है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, मुंबई नहीं, विशाखापट्टनम भी नहीं और चेन्नई भी नहीं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि राजस्थान। राजस्थान में जो है दिलवाड़ा का जो मंदिर है ये स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, शांति निकेतन निम्न में से किस व्यक्ति से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित है शांति निकेतन। चलिए, ब्राजील किस पदार्थ का सबसे बड़ा निर्यात करता है? सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, यानी कि कॉफ़ी का जो है सबसे बड़ा निर्यातक ब्राजील है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, उबेर कप किस खेल से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी विश्व महिला बैडमिंटन से संबंधित है उबेर कप। अगला है 22 नंबर क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये लगभग सभी को पता होगा, ऑप्शन बी यानी 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, बांग्लादेश की राष्ट्रीय मुद्रा किस नाम से जानी जाती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि टका के नाम से, जो कि कल भी शायद कल भी मैं करवा रहा था सेट, तो इसमें था, उसमें एक क्वेश्चन था बांग्लादेश से रिलेटेड, मुद्रा से रिलेटेड, तो टका के नाम से जाना जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ किस साल बना? तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि 1945 में, 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। ठीक है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और आज का आखिरी क्वेश्चन है, आई ए ए ई सी का पूरा नाम क्या है? मतलब फुल फॉर्म बताना है आई ए ई सी का। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो आज के हमारे 25 क्वेश्चन जो कि सेट के क्वेश्चन थे ये थे। आप लोग आई होप कि सारा क्वेश्चन अच्छे से कर लोगे और ये क्वेश्चन कोशिश करना कि हमेशा याद रहे या फिर अपने नोट्स में लिख लेना ताकि आपको हमेशा याद रहे। इस तरह के क्वेश्चन ही आपको मिलने वाले हैं आगे, ठीक है। तो बस यही बताना था आप लोगों से, क्लियर करना था। आगे मैथ की वीडियो आप लोगों को पता है जैसे कि सात से साढ़े सात बजे शाम में मिल जाती है आपको वीडियो, तो वैसे ही मिल जाएगी उसी टाइम पे। बाकी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से, तब तक के लिए धन्यवाद।